Hello guys, तो आज हम लोग कवर करेंगे cooperative banks इससे पहले हम लोगोंने सबसे पहले देखा था backing structure क्या है हमारी country का उसके बाद हम लोगोंने discuss किया about State Bank of India, Reserve Bank of India, about the Apex Institute जिसमें थे नाबाद, SIDB, exam और भी चीजे उसके बाद मैंने अपनी last video में cover किया था RRBs उसके बाद आज हम लोग discuss करेंगे about cooperative banks Just like RRBs, cooperative banks का, हम सबसे पहले देखेंगे brief intro, cooperative banks है, क्या, क्यों बने, कैसे बने थोड़ी सी उसकी history, then इसका पूरा structure उसके बार इसके objectives, functions, importance, कुछ भी बोलो exams में generally यह आएगा तो 3 या फिर साड़े साथ में mostly आते हैं, जिसमें अगर आप लोग यह वीडियो देख लेंगे तो अराम से question attempt कर सकते हैं, 3 marks का है तो about half page और 7.5 का आजा तो around like 2 base और more than it up. इसके अलावा एक topic मैंने और आड किया है, जो कि अब तक exam में इतना पूछा नहीं गया बट वो काफी जादा chances होते हैं, अगर कभी out-of-box question आ जाए तो वह commercial bank bank versus cooperative bank वर्सिस cooperative bank वर्सिस वीडियो में कवर करूंगा लेकि लास्ट में तो चलिए सबसे बहले हम स्टार्ट करते हैं, इंट्रों को मेनिंगी तर रेस्पी ट्रीट कर सकते हैं, बेसिकले हापर में मतलबता हूँ को cooperative bank क्या है ताकि समझ आ जाए, एक चीज़ धान लखे कि लाइक में जितनी भी वीडियो बनाता हूँ कभी भी में ज्यादा English focus यह ऐसी कुछ नहीं करता है, क्योंकि हम लोगों का aim है कि आप इसको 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 डिसको सकते हैं, तो जिसे कि आज हम लोग cooperative bank के बारे में बात करेंगे, तो पहले इसकी में छोटा सब मेनिक और definition लिख लेता हूँ, उसके बार हम इसको discuss करते हैं, असान भाषा में असान सी definition, a cooperative bank is a financial entity which belongs to its members who are at the same time the owner and customer of bank, cooperative bank मेरे एक इसी financial entity है, जिसमें जो मेरे members है, वो ही उसके owner भी है और customer भी है, cooperative bank में जो word cooperative है, वो मेरा word आता है cooperation से, cooperation में क्या है, ultimately हम एक दूसरे की मदद कर रहे होते हैं, वैसे cooperative bank क्या है, एक association बन गई, members की, जिनका कोई भी common interest हो सकता है, कोई भी common background हो सकता है, कोई भी common belief हो सकता है जिसमें वो एक दूसरे की help करते है, help कैसे करी, जिनके पास जादा पैसा है, उन्होंने दूसरों को lend करा, जिन्होंने किया उनको interest मिला, और जिन्होंने लिया, उन्होंने इंटरस्ट दिया, इसका एक और अच्छा example दो, यह textbook से related नहीं है, बड़ समझने के लिए, जो हमारा जो कमेटी वाला हिसाब होता है, वो भी एक पर इसे cooperative bank का अच्छा example दिया जा सकता है, जिसमें like group of people एक particular time के लिए, money pool in करते हैं, जिसमें regular, monthly या फिर weekly जैसे भी उतको करना है, किष्टे या EMI types होती है, जिसको need होती है, वो ले लेता है, जिसको नहीं होती, उसको उसके money पर interest मिलता रहता है, profit मिलता रहता है, वो ही है हमारे cooperative banks, इसमें 2-3 चीज़े समझने वाली और है, first cooperative bank जो थे, वो register हुए थे under cooperative societies act 1912 में major आये थे, although cooperative societies act 1905 या 6 भी है, जिसके बारे में भी मैं discuss करूंगा, बर जो मेरे main आये थे, वो 1912 के बाद ही आये थे, cooperative banks are governed under banking regulation act, banking regulation act 1949 and banking laws, जो कि specially cooperative societies के लिए था 1965, मेरे जितने भी cooperative banks होता है, उसका regulator Reserve Bank of India है, यानि की RBI ये चीज़ भी याद रखने वाली है, ठीक है, इसके बाद हम, इसकी थोड़ी से history ही देख लेते हैं, cooperative banks क्यों है, क्या जरुरत थी हूँ, अगरा, उसके बाद हम आगे structure भी देखेंगे, तो सबसे पहले चलते हैं, फोड़ी से इसका history है, evolution पर, जैसे कि हम लोगोंने RRBs में discuss किया था, वैसे ही, जो मेरे cooperative banks है, उनका भी main, जो मेरा aim था, वो था, रूरल area की financial needs को meet करने के लिए किया गया था, अब जैसे कि मैंने बताया था, जो मेरे cooperative banks थे, वो established, यह सबसे पहले उनके बारे में बात करी, यह थी, cooperative act 1904 में, लेकिन जितने भी major amendments है, वो मेरे 1912 वाले act में आए, जिसने basically बताया, कि इन सारे banks को कैसे operate करना चाहिए, गर्मेंट कै से इनके ओपर control रखेंगी और ensure करेंगे कि इनकी proper functioning हो पाती है, तो हम लोग सार्ट करते हैं, सबसे पहले, अगर history related आजाए तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे about cooperative societies act 1904 का, इसके बारे में बता होगे, यह रूरल इंडिया की, जो financial needs थी, उसके लिए cooperative banks को establish करने के लिए, ब कर भी लिया, लेकिन government को realize हुआ कि हमें इन सब एक चेक भी रखना है, इनकी auditing भी कर ली है, और लाइक सारा transparent वगेरा system भी होना चाहिए, इसलिए, अकला मेरा act आया, cooperative societies act 1912, जिसका main focus रहा about, about establishing new institutions, और organizations for supervision, auditing, यह major है, and supply of cooperative credit, ठीक है, यहाँ पर इसके तुरू, क्या-क्या चीज़े मेरी established हुई, यह, सबसे पहले, union, consisting of primary societies, यह, अभी हम आगे पढ़ेंगे, structure में आईगे अभी इसारी चीज़े, तो बगराना मत, दूसरा, central banks, और तीसरा, provincial banks, history के बाद, अब हम लोग चलेंगे, इसका main topic, ज आएगा, तो सबसे ज़्यादा चांस है कि वो structure से ही हो,